हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज आपके साथ मैं एक न्यू रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ अदरक को कैसे आप सुखाकर स्टोर करके रख सकते हैं और इसे कहाँ-कहाँ यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे स्टेप्स मैं बताऊंगी जिससे कि आपका ये सोट बनकर घर पर रेडी हो सकता है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। जब अदरक काफ़ी महंगे हो जाते हैं या मार्केट में नहीं मिलते हैं और आपको कभी इसके चाय में डालना होता है या कभी लड्डू बनाना होता है, उसमें हम लोग यूज़ करते हैं, तो प्रॉब्लम होती है, नहीं मिलता है। तो आप अदरक को कैसे स्टोर करके रखें वो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगी। तो यहाँ पर हमने अदरक ले लिया है, आप चाहे तो अदरक का जिसको कहते हैं सोट होता है वो बना सकते हैं। तो पहले तो अदरक को अच्छी तरह से आप वॉश कर लें। वॉश करने के बाद इसे आप स्पून की हेल्प से, मैं स्पून से बता रही हूँ जिससे कि आपका हाथ में भी नहीं कटेगा, जैसे डर रहता है ना कि कट जाता है ये, तो इस तरह आप बहुत इजी में आप देखेंगे कि स्पून से ये सारे छिलके इसके होते हैं ना निकल जाते हैं। तो इस तरह ऊपर की छिलके आप धोने के बाद निकाल लें, क्योंकि छिलके का भी हम यूज़ करेंगे, इसलिए मैंने आपको कहा है कि अदरक को अच्छी तरह से वॉश कर लें। तो इस तरह सारे छिलके हम निकाल लेते हैं अदरक के। तो मैंने सारे जो अदरक थे उसको इसी तरह प्रोसेस से स्पून से, आप चाहे तो, अ, चाकू से भी नाइफ़ से कर सकते हैं, बट ये स्पून से करने से क्या होता है कि बहुत ही ईज़िली आप इसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सोट बनाने का एक ही बहुत ही अच्छा यूज़ ये है कि आपको जब भी चाहिए कोई अदरक किसी चीज़ में डालना हो, आपके पास पाउडर होगा और आप उसे बहुत ही ईज़िली बना सकते हैं। तो इसे आप सुखा कर रख लें, स्टोर करके रख लें बिल्कुल। तो यहाँ पर मैं दो प्रोसेस बता देती हूँ। जैसे मैंने ये छिलका भी उतारा है ना, तो छिलके को क्या करना है कि इसे उतार के इसे अलग सुखाना है। और ये देखिए जो मैंने इसको निकाल के पील कर लिया अच्छी तरह से, तो इसको अलग करना है, ग्रेट करना है इसे। तो अब इसे हम ग्रेट भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने ग्रेडर ले लिया है और इसे जो छील लिया था अदरक को उसे ग्रेट कर लेते हैं। तो आप बड़ा वाला ग्रेडर ले जिससे कि ये बड़े-बड़े इसके निकलेंगे और बहुत ही आसानी से ये सूख जाएगा। सूखने में इसे कम से कम दो तीन दिन लगता है, वो वेदर पर डिपेंड करता है। अगर बहुत ही क्लाउडी वेदर रहा तो थोड़ा टाइम लगेगा, बट अगर कड़ा धूप रहा तो बहुत ही जल्दी सूख जाएगा। तो इस तरह करते हुए आप सारे जो अदरक होता है ना उसको हम ग्रेट कर लेंगे। अदरक को हमने धूप में रख दिया है और इसे कम से कम दो दिन के लिए कड़े धूप में रहने देंगे तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगा।
तो आप देखेंगे ये जो अदरक है बिल्कुल जो छिलका वाला था, आप देखेंगे ये बिल्कुल सूख गया है। और सेकंड ये जो ग्रेड हमने किया था उसका ये इस तरह का टेक्सचर आया है। तो यहाँ पर हम दोनों अदरक को अलग-अलग पीसेंगे। तो आप जो ये वाला अदरक है इसके अंदर क्या है कि आप कुछ मसाले मिलाकर इसे चाय में यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर काली मिर्च लिया है, तो आप काली मिर्च के कुछ आठ दस मैंने लिए हैं काली मिर्च। उसके साथ ही यहाँ पर इलायची है, दालचीनी है और बड़ी इलायची हमने ली है, छोटी और बड़ी दोनों इलायची। इसको भी इसके अंदर डालकर और इसका बहुत ही फाइन पाउडर बना लेते हैं, जिससे कि आप कभी चाय बनाओ। और एक और यहाँ पर टिप्स दूंगी कि आप जब भी चाय बनाते हो तो उसमें दो तीन चम्मच ये पाउडर मिक्स कर दें, तो आपको अलग से मिलाने की ज़रूरत नहीं होगी। सेकंड ये वाला है, इसे आप अच्छी तरह से फाइन पाउडर बना लें और उसके बाद आप है ना इसे स्टोर करके रख लें, कभी भी लड्डू बनाना हो उसमें आप यूज़ करते हैं। तो चलिए इसे हम पहले ग्राइंड कर लेते हैं और फाइन पाउडर बना लें। अदरक का छिलका जो हमने उतारा था वो सुखाकर, सूखने तीन दिन लग गए इसे सूखने में, और उसके बाद मैंने इसका फाइन पाउडर बना लिया है। तो आप देखेंगे फ्रेंड्स कितना ये अच्छा जो मसाला ये बनकर तैयार हुआ है। और मैंने आपको बताया है कि इसे आप चाय पत्ती में मिला के एक दो चम्मच डाल दें चाय पत्ती में, तो आपको अलग से इस मसाले को डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इस तरह का कंटेनर ले लें या कोई प्लास्टिक का भी कंटेनर ले सकते हैं, उसके अंदर इन सबको आप डाल लें इस तरह। और जब भी आपको चाय में डालने का अदरक का स्वाद लेना हो तो आप है ना इसे यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल ही ख़राब नहीं होने वाला है। तो इस तरह आप सारे मसाले इसके अंदर भर लें और यहाँ पर आप लेबल लगा लें कि tea masala. अब चाय पत्ती के अंदर आप कैसे वो जो मैंने अदरक का छिलका निकाला था उसे मैंने सुखाकर ये ग्राइंड किया है और जो मसाले इसके अंदर मिलाए थे वो आपको बता चुके हैं। तो आप ये इस तरह चाय पत्ती ले लें और उसके बाद इसके अंदर वन स्पून के करीब आप मसाला ऐड कर दें। अगर आप तेज़ पसंद करना चाहते हैं तो दो चम्मच ऐड कर दें और इसे इस तरह मिक्स कर लें। फिर आपको अलग से कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि इसके अंदर से निकाल कर चाय में डालें। तो ये एक तरह का टिप्स है आपके लिए फ्रेंड्स। तो बिल्कुल आपको बहुत ही मज़ा आएगा जब आप चाय बनाएंगे और उसको टेस्ट करेंगे मसाला। तो अब चलते हैं दूसरा वाला भी पाउडर आपको हम दिखा देते हैं। तो हमने जो ग्रेट किया था अदरक, वो मसाला जो सोट बनकर तैयार हुआ है वो देखिए मैं आपके सामने डाल दी हूँ। बहुत ही अच्छा फाइन पेस्ट बना लिया है। तो अगर आप चाहें तो इसे छन्नी से छान के भी रख सकते हैं, बट मैं तो ऐसे ही रहने दे रही हूँ क्योंकि इसके अंदर के रेसे और ये सब इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। और आपको जब भी लड्डू बनाने का मन हो तो उसमें आप ये एक चम्मच लड्डू के अंदर डाल दें, बहुत ही हेल्दी लड्डू बनकर तैयार हो जाता है। तो इसे भी आप एक कंटेनर में, सेम तरह का कंटेनर अगर ले लें, प्लास्टिक का कंटेनर ले लें और उसके अंदर इसे स्टोर करके आप रख सकते हैं।
तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही इजी ये अदरक जो सोट कहते हैं उसे बनाना। तो आप घर पर इसे बनाएं, बहुत ही बहुत ही अच्छा बनकर ये तैयार होता है। मसाला tea और सोट दोनों बनकर रेडी हो गया है। बहुत ही इजी स्टेप में बता दी हूँ कि कैसे आप बनाकर रख सकते हैं। तो होप फ्रेंड्स आपको बहुत ही अच्छा ये लगा होगा और आपके लिए हेल्पफुल भी होगा। तो अगर आपको मेरी ये बनाई हुई वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि बाकी लोग भी देखें और वो भी बेनिफिट हो। Till then good bye and have a happy cooking. Bye.